Hello friends, colourful threads में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान तरीके से तीन पॉकेट वाला पाउच बनाएंगे। कपड़े की चौड़ाई मैंने दस इंच ली है और इसकी लंबाई लगभग चौदह इंच है। एक साइड से मैंने इसको गोलाई दी है कोने से, आप चाहे तो इसे सीधा भी रख सकते हैं या फिर इस तरह से गोलाई दे सकते हैं। सबसे नीचे मैंने फोम रखा है। फोम के ऊपर जो भी कपड़ा आप bag में अंदर लगाना चाहते हैं वो रखेंगे और उसके ऊपर मेन फैब्रिक को रखेंगे जिसकी सीधी साइड अंदर की तरफ है। थोड़ा सा हमें खुला रखना है, बाकी साइड सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा या फोम है उसकी कटिंग कर लेंगे। अब जहाँ से हमने खुला रखा है वहाँ से इसे सीधा करेंगे, लेकिन पहले हमें गोलाई वाले पार्ट में हल्के हल्के कट लगा लेने हैं। उसके बाद इसे हम सीधा करेंगे तो आसानी से सीधा हो जाएगा और कॉर्नर में भी एक्स्ट्रा कपड़ा, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग करके इसे इस तरह से सीधा कर लेंगे। अब जहाँ से खुला है वहाँ पर इसकी सिलाई कर लेंगे। बिल्कुल सेम साइज का एक पीस और मैंने बना लिया है। दो पीस हमें सेम साइज के चाहिए और एक ज़िप मैंने ली है। ज़िप की लंबाई लगभग सोलह इंच है। इसे हमें राउंड वाले पार्ट में लगाना है। तो ऊपर जो गोलाई वाला भाग है उसमें हम ज़िप लगाएंगे। तो ज़िप के एक किनारे को यहाँ से देखिए, जहाँ से ये गोलाई वाला भाग शुरू है वहाँ से लगाएंगे। ज़िप की एक साइड को हम अंदर की तरफ से थोड़ा फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद यहाँ तक सिलाई करेंगे। दूसरे साइड जहाँ तक गोलाई है वहाँ तक सिलाई करेंगे। तो देखिए मैंने ज़िप को नीचे रख रखा है और ऊपर से कपड़े को रखते हुए सिलाई कर ली है। अब जो दूसरा भाग है उसे भी इसी तरह से हम सिलेंगे। तो इसे बराबर करते हुए ज़िप को नीचे रखेंगे और ऊपर कपड़े को रखकर इसे तो सबसे पहले यहाँ मैंने ज़िप को अंदर की तरफ से तिरछा फोल्ड करके हाथ से सिल लिया है। अब पहले पिन लगा लीजिए, उसके बाद ज़िप की हमें सिलाई कर लेनी है। तो बहुत आसानी से ज़िप लग जाएगी। देखिए कपड़े के दोनों पार्ट में ज़िप लग गई है।
कपड़े के दो छोटे पीस हम लेंगे और जिप के ऊपर रखकर एक ऊपर एक नीचे रखकर तीन साइड से सिलाई कर लेंगे और इसे फिर सीधा करके फोल्ड करके सिलाई करके इसे लॉक कर लेंगे। तो ये देखिए जिप को मैंने लॉक कर लिया है। अब इस तरह से हमें दोनों पार्ट को एक दूसरे के ऊपर रखना है और यहाँ पर हम एक पॉकेट बनाएंगे। यहाँ से सिलाई करके इस तरह से एक पॉकेट बनाएंगे। दोनों साइड से एक एक इंच छोड़ते हुए निशान लगा लेंगे। कपड़े की लंबाई लगभग चौदह इंच है, चौदह इंच से थोड़ी कम साढ़े तेरह इंच है सिलाई करने के बाद। तो इसमें आप साढ़े छः इंच तक की पॉकेट बना सकते हैं। यहाँ पर मैं पाँच इंच की पॉकेट बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ पाँच इंच पर मैंने निशान लगाया है और इसे मिलाकर यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने तीनों साइड से सिलाई कर ली, तो पॉकेट बनकर तैयार हो गया है। इस पॉकेट की लंबाई पाँच इंच है। आप इसे बड़ा भी बना सकते हैं। पहले कपड़े की पूरी लंबाई देख लेंगे और ये लगभग तेरह इंच से थोड़ा ज़्यादा है। तो यहाँ से इंची टेप को फोल्ड करके निशान लगा लेंगे और यहीं तक हम पॉकेट बना सकते हैं, इससे बड़ी पॉकेट नहीं बना सकते। तो मैंने थोड़ी छोटी ही रखी है इसे कि अंदर में जो भी छोटा सा सामान हो इसके अंदर हम रख सकें। अब इसे सीधा कर लेंगे और अच्छी तरह से बराबर करके दो दो कपड़ों को एक साथ मिलाते हुए हमें सिलना है। दो साइड को एक, एक साथ इस तरह से सिलाई करेंगे और नीचे वाली साइड को भी इसी तरह से सिलेंगे और ये bag बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए साइड में मैंने सिलाई कर ली है और ये हमारा पर्स बनकर तैयार हो गया है। बीच में एक छोटी सी पॉकेट है और दोनों साइड आप इसमें सामान रख सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।